सर organic chemistry को किस तरीके से पढ़ा जाए, मुझे बार-बार बहुत प्रॉब्लम होती है। सर मुझे organic chemistry समझ ही नहीं आती है। तुम में से ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो हर बार ऐसे डाउट्स पूछते हैं, सर organic chemistry को कैसे पढ़ें, कौन सा टॉपिक पहले पढ़ूं, क्या मैं डायरेक्ट ट्वेल्थ के टॉपिक स्टार्ट कर दूं या फिर मुझे कुछ और टॉपिक हैं जिनको पहले पढ़ना जरूरी है ताकि मैं organic chemistry को ढंग से क्लियर कर सकूं। तो बेटा आज मैं आपको यहां पर यही बातें बताने आया हूं कि अब आप जब organic chemistry पढ़ रहे हो तो क्या-क्या चीजें आपको फॉलो करनी पड़ेगी, क्या हम किसी भी चैप्टर को उठा करके पहले पढ़ सकते हैं क्या। जैसे कि अगर मैं बात करूं फिजिकल Chemistry में, फिजिकल Chemistry में कोई-कोई चैप्टर एक दूसरे से लिंक है, कोई कोई चैप्टर एक दूसरे से लिंक है, लेकिन organic chemistry में ऑलमोस्ट हर एक चैप्टर अपने पहले वाले चैप्टर से लिंक होता है। तो आपको organic chemistry को पढ़ने के लिए कुछ खास खास बातें जानना जरूरी होता है। और उससे ही पहले कि अगर आप ऑर्गेनिक को Strong बनाना चाहते हो तो आपको इनऑर्गेनिक के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी पता होने चाहिए। तो यहां पर वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो आपकी ऑर्गेनिक को मजबूत बनाएगी वो मैं आपको यहां पर बताने आया हूं बच्चों। सबसे पहले तो organic chemistry आपको पढ़ना है, उससे पहले आपको कौन-कौन से टॉपिक्स अच्छे से आने चाहिए। तो यहां पर organic chemistry में हम कार्बन के यौगिकों के बारे में पढ़ने वाले हैं मोस्टली, ठीक है। तो आप सबसे पहले देखो कि कौन-कौन से चैप्टर्स है जो यहां पर हमारे काम में आते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहां पर, सबसे पहले अगर मैं बात करूं परमाणु की संरचना में लास्ट वाला टॉपिक क्वांटम संख्या, क्वांटम संख्या, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, वो आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए क्योंकि आपको वहां से ये आइडिया लगता है किसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, किस तरीके से, ठीक है, वो सारी इंफॉर्मेशन आपको वहां पर पता लगेगी। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में तुम्हें नॉलेज होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है, किसके बाह्यतम कोश में क्या-क्या होता है, कोश, कक्षक, इनके बारे में नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, ओके। अगला, अगला है आपका केमिकल बॉन्डिंग। केमिकल बॉन्डिंग आपको अच्छे से आना चाहिए। केमिकल बॉन्डिंग में सर क्या आना चाहिए? केमिकल बॉन्डिंग में बच्चों तुम्हें संकरण के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, सहसंयोजक बंध के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, अतिव्यापन क्या होता है, उन सारे कॉन्सेप्ट को अच्छे से करना पड़ेगा, द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, जो आपके कॉन्सेप्ट है केमिकल बॉन्डिंग के, रासायनिक आबंधन के, वो आपको आने चाहिए क्योंकि ये पूरा का पूरा यहाँ पे ऑर्गेनिक में इस्तेमाल होता है। अच्छा, एक चैप्टर और, अगर हम बात करें तत्वों के आवर्ती, तत्वों के, तत्वों का वर्गीकरण और गुणधर्मों में आवर्तिता वाला चैप्टर पीरियोडिक टेबल, उसमें जो लास्ट टॉपिक होता है पीछे का, आवर्ती गुणधर्म, atomic size, electronegativity, electron affinity, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए।
मतलब आपको परमा एटॉमिक साइज के बारे में, आयनन ऊर्जा के बारे में, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बंधुता के बारे में और खासकर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी के बारे में बारे में विद्युत ऋणता, इनके बारे में आपको अच्छे से यहाँ पर नॉलेज होनी चाहिए। ये तीन टॉपिक अगर आपको ढंग से आते हैं तो आप ऑर्गेनिक में आराम से आगे बढ़ सकते हो। लेकिन अगर आपको इनमें से कोई भी टॉपिक नहीं आता है बेटा एक, तो पहले आप इनको कवर करो, फिर आप ऑर्गेनिक को ऑटोमेटिक धीरे-धीरे समझते चले जाओगे, क्योंकि ये चीजें आना बहुत जरूरी है। इतना अगर आपको आता है तो ऑर्गेनिक आपके लिए एकदम सुभान अल्लाह है, बहुत ही अच्छे से आप उसको कवर कर दोगे। अब सर अब मैं ऑर्गेनिक पढ़ रहा हूं, तो सर मैं ऑर्गेनिक पढ़ रहा हूं तो अब मुझे ऑर्गेनिक में क्या, ऑर्गेनिक में क्या मैं पढ़ूं, किस तरीके से पढ़ूं? तो ऑर्गेनिक में पढ़ने का एक सीक्वेंस है जो कि आपको फॉलो करना ही पड़ेगा, और अगर नहीं फॉलो करोगे तो बेटा आप ऑर्गेनिक को ढंग से समझ नहीं पाओगे। अगर आप ड्रॉपर हो तो डेफिनेटली आई होप आपने सारी चीजें थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत अच्छे से पढ़ रखी है, तो आप इलेवेंथ को अगर स्किप करना चाहो तो आप ट्वेल्थ पढ़ सकते हो। लेकिन एक कोई नया बच्चा है या जिसकी ऑर्गेनिक एकदम वीक है तो उसको क्या-क्या चीजें हैं जो ढंग से फॉलो करनी पड़ेगी। सबसे पहले उसको बेसिक से स्टार्ट करना पड़ेगा। बेसिक का मतलब सबसे पहले तुम्हें हाइड्रोकार्बन के बारे में ढंग से जानकारी होनी चाहिए और उनके आयु, उनके नामकरण के बारे में, ठीक है, naming of organic compound, organic compound का नामकरण कैसे किया जाता है, सामान्य नाम, आईयूपीएसी नाम, यहीं से तुम्हें स्टार्ट करना है। ओके, मुश्किल से मुश्किल इस टॉपिक को कवर करने में तीन घंटे लगते हैं, जिसमें तुम्हारा ये कवर हो जाएगा। मुश्किल से मुश्किल तीन घंटे लगते हैं, अगर आप ढंग से इसको पढ़ने बैठोगे तीन चार घंटे में आप इसको कंप्लीट कर दोगे एक दिन में ही, ठीक। फिर नामकरण के बाद आप आते हैं इसमें अगले टॉपिक में। इसमें बहुत सारे टॉपिक, बेसिक पार्ट में आप नामकरण, सजातीय श्रेणी, कार्बन की डिग्री वगैरह, इन छोटे-छोटे बहुत सारे टॉपिक्स को इसमें आप पढ़ते हो। फिर इसके बाद अगला टॉपिक आता है इसमें समावयवता, इनको सीक्वेंस में ही पढ़ना है आपको। समावयवता ये वाला टॉपिक आपको आना चाहिए। फिर समावयवता के बाद अगला टॉपिक आता है यहां पर कुछ आधारभूत सिद्धांत, कुछ आधारभूत सिद्धांत जिसको हम बोलते हैं सामान्य कार्बनिक रसायन, सामान्य कार्बनिक रसायन, सामान्य कार्बनिक रसायन, इसको आप पढ़ें, इसको हम जीओसी भी बोलते हैं, जनरल Organic Chemistry. इसमें आपने अभी तक ये जान लिया कार्बनिक यौगिकों का नामकरण कैसे किया जाता है, फिर उनके अंदर समावयवता क्या होती है, कौन-कौन सी प्रकार की समावयवताएं कार्बनिक यौगिक दर्शाते हैं, वो हमने पढ़ लिया। अब उसके बाद अगला पहलू आता है कार्बनिक यौगिकों के अंदर कौन-कौन से प्रभाव देखने को मिलते हैं, या किसी भी आयन का स्थायित्व हम देखना चाहते हैं तो कैसे देखा जाए, क्योंकि कार्बनिक रसायन में, Organic Chemistry में क्या होगी बेटा, अभिक्रिया होगी। तो अभिक्रियाओं के दौरान मध्यवर्ती बनता है, तो उसकी स्टेबिलिटी भी हमें देखनी आनी चाहिए। सारे पहलू आपको ये चैप्टर बताएगा। इसमें आप विभिन्न प्रकार, इसमें बंध टूटने के बारे में आप पढ़ते हो, ठीक है, इसमें को किस प्रकार से कोई मध्यवर्ती बनता है, फिर आक्रमणकारी क्या होता है, किस तरीके से वहाँ इलेक्ट्रॉन स्नेही नाभिक स्नेही होता है, उनके बारे में जानना है, कौन कौन से प्रभाव होते हैं, प्रेरणिक प्रभाव, अनुनाद, मेसोमेरिक प्रभाव, अति संयुग्मन, अम्लीय सामर्थ्य, क्षारीय सामर्थ्य, एरोमेटिक यौगिक, सबके बारे में आपको ये चैप्टर पढ़ाएगा। तो आपको ये इतनी ज्यादा, इतनी सारी जानकारियां पता चल गई, इतना आपने कर लिया। फिर आप इसके बाद, ये तो बेसिक है आपका ऑर्गेनिक का, ये तो आपको आना ही चाहिए। अब इसके बाद आपको पढ़ना चाहिए हाइड्रोकार्बन वाला चैप्टर, क्लास इलेवेंथ का हाइड्रोकार्बन वाला चैप्टर, ये चैप्टर आपको पढ़ना चाहिए। इसी सीक्वेंस में आपको आगे बढ़ना चाहिए। हाइड्रोकार्बन में आप एल्केन, एल्कीन, एल्काइन के बारे में जानकारी हासिल करते हैं और बेंजीन और उसकी रिएक्शंस के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। और यही रिएक्शंस आपके ट्वेल्थ वाले चैप्टर्स में फॉलो होती है, जैसे कि हेलो एल्केन और हेलो एरीन। हेलो एल्केन वाले में हेलो एल्केन एवं हेलो एरीन, यहां पर आप इस चैप्टर की रिएक्शंस देखते हो। एल्केन से हेलो एल्केन कैसे बनाते हैं वो भी यहाँ पढ़ते हो, एल्कीन से कैसे बनाते हैं वो भी यहाँ पे पढ़ते हैं, बेंजीन से कैसे हेलो एरीन बनाई जाती है वो भी यहाँ। तो यहाँ जो पढ़ रहे हो वो यहाँ काम आएगी तुम्हारे, इसलिए इस सीक्वेंस को फॉलो करना बहुत जरूरी है। इसके बाद अगला हेलो एल्केन के बाद आ जाता है अगला एल्कोहल फिनोल ईथर। तो आपको फिर एल्कोहल वाला चैप्टर, तो आप समझ पा रहे हैं ये सीक्वेंस, एल्कोहल, फिनोल एवं ईथर, इस सीक्वेंस को फॉलो करना पड़ेगा बच्चों। अगर ये सीक्वेंस फॉलो नहीं करते हो तो आपको दिक्कत आएगी। ओके, अब आपने ये पढ़ लिया तो इस चैप्टर में बहुत सारी रिएक्शंस आप देखते हैं, वो अगले चैप्टर में तुम्हारे इस्तेमाल होएगी, तो याद होने में आसानी रहेगी। एल्डिहाइड कीटोन वाला, एल्डिहाइड कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड, एल्डिहाइड कीटोन एवं अम्ल, कार्बोक्सिलिक अम्ल। तो यहां पे आपने जो ऊपर पढ़ा है वो यहां पे इस्तेमाल होने वाला है। तो इस सीक्वेंस में आप कैसे भी ऊपर नीचे नहीं कर सकते हो, ये तो तीन आने ही चाहिए। फिर उसके बाद अगर आपने एक एक बार इनको पहले पढ़ रखा है तो फिर हाँ आप अपनी इच्छा से कोई भी चैप्टर चूज कर सकते हो, लेकिन अगर आपने कोई पहली बार ही पढ़ रहे हो तो भाई ये सीक्वेंस पता होना आपको बहुत ज्यादा जरूरी है। फिर इसके बाद आप पढ़ो एमीन, जिसमें ये खत्म। फिर लास्ट टॉपिक आ जाता है आपका बहुलक, ठीक है। फिर प्रैक्टिकल organic chemistry, वो तो लास्ट में आप पढ़ते ही हैं। तो ये चीजें हैं जो आपको फॉलो करनी। अच्छा, बहुलक नहीं, जैव अणु, ठीक है, जैव बहुलक हट चुका है, जैव अणु, ये टॉपिक्स आपको फॉलो करने होंगे और इसी सीक्वेंस में पढ़ना होगा। अब सर हमने ये पढ़ लिया, हमारे पास प्रॉपर नोट्स है इन चैप्टर्स के, अब मुझे इसमें क्या चीजें फॉलो करनी पड़ेगी और जो मुझे यहां पर बढ़िया से क्लियरिटी दे दे इन सब टॉपिक्स के बारे में।
तो बेटा जरा देखो ध्यान से, सबसे पहले तो आपको एक रफ कॉपी खरीदनी है। रफ कॉपी जो भी टीचर आपको पढ़ा रहे हैं, जो आपने क्लास में पढ़ा, उसको बढ़िया से अच्छे से लिख लिख करके रिवाइज करना है। सबसे बढ़िया लिख लिख करके सारी चीजों को रिवाइज करना है और सारे के सारे डाउट्स क्लियर करने हैं, क्योंकि ऑर्गेनिक में चीजें हम पढ़ते हैं, बढ़िया से समझ में आती है, मजा भी आ जाता है, लेकिन कुछ टाइम बाद हम उसको भूलते जाते हैं। तो अगर आप उन चीजों को लिख लिख करके बढ़िया से याद करोगे तो वो आपको ज्यादा लंबे टाइम तक रिवाइज रहे, याद रहेगी दिमाग में, ठीक है। तो रिवाइज बढ़िया से करना है। फिर उसके बाद आपको जिस भी चैप्टर में जो भी जैसे कि आपको हेलो एल्केन वाला चैप्टर जब पढ़ाया जाता है तो हेलो एल्केन वाले चैप्टर में सबसे पहले आपको बताया जाता है हेलो एल्केन को बनाने की विधियां, फिर पढ़ते हैं उसकी रासायनिक अभिक्रियाएं। तो आपको ऐसे फ्लो चार्ट बनाने पड़ेंगे जिसमें पहले आप ये देखो कि यार हेलो एल्केन किन किन से बनता है और फिर हेलो एल्केन से क्या क्या बनाते हैं, ऐसे फ्लो चार्ट आपको बनाने होंगे, ठीक है। यहां पर फिर आपको ऑर्गेनिक में फ्लो चार्ट रिएक्शंस के ये बनाने होते हैं, एकदम मक्खन हो जाता है, इससे आपको रिवाइज करने में आसानी रहेगी। फिर इसके बाद जितनी भी नेम रिएक्शंस है बेटा, जितनी भी नेम रिएक्शंस है हर एक चैप्टर में उनको अलग-अलग कर लो, उनको बढ़िया से लिख लो, अच्छे से लिख लिख करके याद कर लो किस रिएक्शन में कौन सा रिएजेंट इस्तेमाल होता है, क्या प्रोडक्ट बनता है, ये पता होना चाहिए आपको। अगला जो सीक्वेंस रिएक्शन होती है, ए से बी, बी से सी, सी से डी, ऐसे क्या-क्या बनता जाता है, उनके बारे में आपको ढंग से आप सीक्वेंस अभिक्रियाओं, सीक्वेंस रिएक्शंस की बढ़िया से प्रैक्टिस कर लें। सीक्वेंस रिएक्शंस इनकी ढंग से प्रैक्टिस कर लें, कैसे आपकी ऑर्गेनिक Strong नहीं होगी। ये काम अगर आप कर लेते हो तो यकीन मानो आप अच्छे से कर सकते हो। और अगली बात, आपको इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि किस अभिक्रिया में कौन सा अभिकर्मक होता है, ठीक है, और क्या रिएजेंट लेते हैं, क्रियाकारक, और किसकी अभिक्रिया करवाते हैं, क्या उत्पाद होता है, ये पता होना चाहिए। ये प्रैक्टिस से प्रैक्टिस से बार बार लिख लिख करके उनको याद करने से होएगा बेटा। ये काम कर लेते हो तो आप डेफिनेटली ऑर्गेनिक में महारत हासिल कर लोगे, क्योंकि ऑर्गेनिक में भी कहीं ना कहीं चीजें हमें याद करनी पड़ती है, और जो चीजें याद करनी पड़ती है तो वो मतलब कहीं ना कहीं हम भूलते भी ज्यादा हैं, तो इसलिए बार-बार उसको रिवाइज करना पड़ेगा। और रिवाइज इस तरीके से करो कि आप उसको दोबारा ढंग से जब पढ़ो दोबारा वापस से, तो आपको सारे कॉन्सेप्ट बढ़िया से क्लियर हो जाए। तो यहां पर आपको रिवीजन तो करना ही है, फ्लो चार्ट बनाना है, नेम रिएक्शंस को अलग से लिख लेना है, अलग अलग से यहाँ पे शॉर्ट नोट्स बना लो इनके, सीक्वेंस रिएक्शंस की बढ़िया से प्रैक्टिस कर लो अच्छे से, ठीक है, ओके। और यहां पर और भी एक्स्ट्रा चीजें आप अपनी तरफ से कर सकते हो, और भी एक्स्ट्रा चीजें आप अपनी तरफ से कर सकते हो। जैसे कि अब हमने पूरा कंप्लीट रिवीजन कर लिया, तो आप डायरेक्ट क्वेश्चंस लगाओ। क्वेश्चंस में जैसे कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं बेटा, जैसे कि मैं बात करूं जैसे कि हम neet की तैयारी कर रहे हैं, आप जेई के क्वेश्चंस लगाओ, जेई के क्वेश्चंस लगाओगे तो आपको एक ही क्वेश्चन में बहुत सारे कॉन्सेप्ट देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो वो एक ही क्वेश्चन आपको बहुत सारी चीजें सिखाएगा, ठीक। तो ये बात आपको जरूर फॉलो करनी है। और यहां पर लगभग लगभग ये चीजें आप कवर कर लेते हो, ये चीजें आप कवर कर लेते हो तो फिर बाकी तो आपको यहाँ पे प्रैक्टिस क्वेश्चंस है वो तो लगाना ही लगाना है। ये तो हर एक चैप्टर की तरह यहाँ पर भी आपको फॉलो करना ही करना है, ठीक है। तो ये चीजें अगर आप करते हो तो डेफिनेटली आप ऑर्गेनिक को काफी अच्छे तरीके से कंप्लीट कर सकते हो। और जहां तक मैं मानता हूं बेटा, अगर कोई बच्चा बढ़िया से ऑर्गेनिक की प्रिपरेशन कर रहा है तो ऑर्गेनिक आराम से मैं आपको बता दूं neet के एग्जाम में आपके जो NEET 2024 का एग्जाम होगा ना, उसमें डेफिनेटली इसके कितने 18 से 20 क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो आप इस टॉपिक को छोड़ नहीं सकते हैं। तो इस टॉपिक को बढ़िया से मजबूत बनाएं, अच्छे से अपने हर एक कॉन्सेप्ट को बिल्ड करते हुए आगे बढ़ते चले जाएं, आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलने वाली है। तो I hope ये सारी बातें समझ में आई होगी आपको कि ऑर्गेनिक को पढ़ने से पहले मुझे ये टॉपिक पता होना चाहिए और ऑर्गेनिक में पढ़ने का एक पूरा सीक्वेंस होता है। कुल मिला के देखा जाए ऑर्गेनिक पूरा एक चैप्टर है जिसमें सबसे पहले ये वाला टॉपिक, फिर अगला, फिर अगला, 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 इस तरह से चलता जाएगा। आईयूपी अगर आपको नेमिंग नहीं आती तो आप आगे वाले टॉपिक पढ़ने में असमर्थता फील करोगे, आपको लगेगा यार मुझे तो कुछ ही नहीं आ रहा है, मैं तो नामकरण ही भूल जाता हूँ बार बार। समायोता कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछ ली जाती है। सामान्य कार्बनिक रसायन ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि किसी भी चैप्टर में कभी भी प्रकट हो सकता है। तो ये चीजें आप अगर सीक्वेंस में पढ़ते हो तो डेफिनेटली आपको फायदा होगा। जिन्होंने पढ़ा हुआ है वो इस बात को समझते भी होंगे, ओके। और जिन्होंने नहीं पढ़ा हुआ है वो भी फील करते होंगे कि यार अगर मैं डायरेक्ट हेलो एल्केन पढ़ रहा हूं, मेरे को नामकरण ही नहीं आता, तो दिक्कत आती ही आती होगी आपको। तो I hope ये चीजें अगर आप फॉलो करते हैं तो आप ऑर्गेनिक को अच्छे तरीके से Strong बना सकते हैं और फिर मेरे साथ बोल सकते हैं डोंट पैनिक, इट्स ऑर्गेनिक। अब बात करें बेटा, अगर आप इसको Strong बनाना चाहते हैं तो सर बनाए कैसे? हमारे पास तो कोई सोर्स ही नहीं है, हमारे पास पढ़ने का उतना अच्छा साधन नहीं है, हम किसी बैच में इन्वॉल्व नहीं है। तो बेटा आपको तो बैच तो खरीदना पड़ेगा ना मेरे भाई। अगर कहीं पर भी आप तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए एक प्रॉपर प्लानिंग होती है। प्रॉपर प्लानिंग आप करोगे उसके लिए एक प्रॉपर बैच होना चाहिए जिसमें जल चल चल करके आप बढ़िया से पढ़ाई कर सको। तो UDAAN Batch आप ज्वाइन कीजिए बेटा, जो कि एक लाइव बैच है। अभी हाल ही में एक लाइव बैच बेटा हमने ये लॉन्च किया है जिसमें आपको सारी क्लासेस लाइव मिलने वाली है। इसमें सारे के सारे बेहतरीन टीचर्स है जिन्होंने हिंदी मीडियम में बेटा अपना नाम बनाया है एक इस प्लेटफॉर्म के जरिए।
और मैं बता दूं यहां पर सारी लाइव क्लासेस होने वाली है, एनसीईआरटी संपूर्ण मिलने वाला है आपको, मॉक टेस्ट होंगे neet पैटर्न पर, प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, माइंड मैप्स मिलने वाले हैं, ये सारी चीजें आपको इस कोर्स में मिलने वाली है। तो डिस्क्रिप्शन के नीचे बेटा एक Google form दिया गया है, उस Google form को फिल कर दो, या नीचे जो नंबर आ रहा है बेटा इस नंबर पे कॉल करो। और इस कोर्स के अंदर वैसे तो मैं बता दूं इसकी, इसकी जो प्राइस थी बेटा स्टार्टिंग में हमने रखी थी टू ट्रिपल नाइन, लेकिन ये ऑफर स्टार्टिंग में था, लेकिन अब इसकी प्राइस बढ़ चुकी है, तो हमें घबराना नहीं है। आप इस कोर्स को और इसी दाम में खरीद सकते हो अभी भी, क्योंकि आप स्कॉलरशिप टेस्ट दीजिए और बढ़िया से उसमें स्कोर कीजिए और इस कोर्स को आप कम प्राइस में परचेस कर सकते हो। जी हाँ बच्चों, तो अभी जाइए और इस कोर्स को परचेस कीजिए और अपने NEET 2024 की प्रिपरेशन को स्टार्ट कीजिए और अपनी ऑर्गेनिक को Strong बनाइए। I hope ये सारी बातें आपको समझ में आई होगी। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।